Kronten troll your
सामने वाला या जो भी एक्स वाई जेड चलो यार मैं नाम लेता हूँ सीड सीड अपना, क्योंकि वो तो नाम नहीं लेता, मैं सीधा नाम लेता हूँ, है ना, अपना सीड जोशी। तो उसने बहुत सारी चीज़ें बोली है, क्योंकि ऑब्वियसली एस टी के लाइनअप उनकी जो थी वो गॉड लाइक ने ली है। तो उसने बोला था कि हमने सैलरी ऑफर करी, ये करा, वो करा मतलब डबल ऑफर किया, ऐसा कुछ नहीं था गाइस। जो भी एस टी की एस टी नहीं, न्यू स्टेट न्यू स्टेट की लाइनअप जो गॉड लाइक ने साइन करी है, तो वो जो चीज़ हुआ है लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में हुआ है, उससे पहले कोई कॉन्वर्सेशन नहीं हुई, कुछ भी नहीं, ठीक है। और उसमें मेरा और घात मेरा तो ज़ीरो परसेंट इन्वॉल्वमेंट है, खाली मेरे को था कि डिसीजन लेना है कि वो टीम लेनी है नहीं लेनी है, ठीक है। मैं बताता हूँ गाइस हुआ क्या था, जो न्यू स्टेट की लाइनअप है जो अभी जीती थी, हम ऑब्वियसली सारे गेम्स में टीम देख रहे हैं, जितनी भी गेम्स का स्पोर्ट्स है, चाहे इंडिया में हो ग्लोबल में हो, हम सारे टीम्स देख रहे हैं, टॉप की टीम्स देख रहे हैं, जहाँ पर भी हमें चांस मिले हम ले लेते हैं। तो गाइस हमें पता चला कि ये टीम फ्री है, इनका कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है और उनको कुछ क्लैरिटी नहीं है कि फ्यूचर में क्या करना है या फिर सैलरी, बूट कैम्प और बाकी सारी चीज़ों पे उनको कुछ क्लैरिटी नहीं थी। तो उन्होंने अमर को और शांतनु जो अपना गॉड लाइक में, उनको बताया कि ऐसा ऐसा सीन है। और और पहली बात, उनको ऑफर थी स्टालवर्ट स्पोर्ट्स से और औरंगुटान से भी ऑफर थी सेम टीम को। तो दैट ऐसा नहीं है कि औरंगुटान ने और स्टॉलवर्ट ने जाके उनको पोच किया, ठीक है। तो ऐसा नहीं, ऑब्वियसली बात है, कहीं पर भी अपॉर्चुनिटी मिलती है तुम मौका दे देते हो तो लोग पहुंच जाते हो वहां तक। तो फिर बात थी कि सैलरी के, अब आपको क्या लगता है गाइस कि हमने सैलरी कितनी दी होगी इनको? एक करोड़ सैलरी दी क्या हमने? बिल्कुल नहीं। मैं आपको बताता हूँ गाइस, इनकी सैलरी फिफ्टी थाउजेंड भी नहीं है, फोर्टी फाइव थाउजेंड भी नहीं है, उससे कम। अब आप अंदाजा लगा सकते हो कि कितनी हो सकती है सैलरी। क्या वो बंदे इतनी सैलरी डिजर्व नहीं करते? और जो सैलरी उनको ऑफर हुई थी जो भी जहां से, उतनी सैलरी तो गॉडलाइक में हमारा वॉचमैन लेता है। तो क्या स्पोर्ट्स प्लेयर की और उनकी वैल्यू एक है? बिल्कुल नहीं। पहली बात, चलो सैलरी भी छोड़ दो, उस एक सीड ने एक चीज़ बोली गाइस कि एस ए में आ, हम सैलरी कम देते हैं बट हम वैल्यूज देते हैं। अब चलो ठीक है, वैल्यूज से गाइस तुम ऑब्वियसली बात है, एस ए स्पोर्ट्स बहुत बड़ी ऑर्ग है, काफ़ी ब्रांड्स है उनके पास आते भी है, नो डाउट वहाँ से लोग और अच्छा अर्न कर सकते हैं। बट क्या उस अर्निंग पे कोई क्लैरिटी होती है कि भाई बंदा कितना अर्न करेगा, क्या करेगा? नहीं ना। इनकेस मान के चलो <clears throat> किसी बंदे को एक क्लैरिटी है कि मेरे को भाई मंथ में फिफ्टी थाउजेंड मिलेगा या एक लाख रुपए मिलेगा, तो वो उसके हिसाब से प्लान कर सकता है। इनकेस किसी मंथ में ब्रांड्स ही नहीं है, कुछ नहीं हुआ, तो क्या वो इस नाम से आगे सारे फ्यूचर प्लान्स कर सकता है? बिल्कुल नहीं। ये था दूसरा से। और हमने गाइस कोई ऑफर डबल टेबल बिल्कुल कुछ नहीं करा। जो औरंगुटान और एसटी से उनको ऑफर था उन्होंने हमको बताया, स्टॉलवर्ट स्पोर्ट्स तौकीर भाई ने उनको ऑफर किया था, तो वो जो ऑफर था वो गॉडलाइक ने खाली मैच किया रहा है और उनको गॉडलाइक में ही आना था।
तो उन्होंने बोला कि जैसे गॉड लाइक में आना है, क्यों आना था आपको तो पता ही है, हमारा फर्स्ट प्रेफरेंस स्पोर्ट्स प्लेयर्स को है और किसी को भी नहीं है। उन प्लेयर्स को, न्यू स्टेट प्लेयर्स को कोई क्लैरिटी नहीं थी, तो भाई वो बंदे क, कितना वेट करेंगे, राइट? तो उन्होंने फिर गॉड लाइक ज्वाइन कर लिया।
Kronten troll your explanation and said that was scripted on PUBG New State. I don't know if Kronten is trolling me or if Ghatak is targeting me or I don't know. Uh, honestly, I don't care about what is being, what is happening. All I can tell you is the fact that uh, whatever I say, uh, I say good things about me and my org and my fellow content creators and players around me. It does not mean I am trying to put somebody else down. Uh, and I think like uh, people need to stop doing that also, क्योंकि हर बार I, I, it, मतलब मैं अपना अच्छा ही करता हूँ, ऐसा ये नहीं कि मैं किसी और का बुराई कर रहा हूँ। I don't think it is targeted towards me, uh, but if it is, it's fine. I, I, I can tell you the entire thing. मतलब, uh, जो न्यू स्टेट के पास, uh, एक और ऑफर थी बाय द वे, जब परसों मैं उनसे बात कर रहा था, तो I can give you the exact details. मैं जब वैल्यू की बात करता हूँ, uh, उनको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की ऑफ़र थी कहीं से, uh, कोई दूसरे ऑर्ग से, आई डोंट नो कौन सी ऑर्ग थी, मॉडल नहीं थी, कोई और ऑर्ग थी थर्टी फाइव थाउजेंड की। uh, और मैंने जैसे बोला था हमारा बहुत क्लियर कट मॉडल होता है। मैंने फ़ोन करके उनको बोला कि हम लोग ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ सैलरी देंगे, सीन अभी नया है, इवेंट ज़्यादा हुए नहीं है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट्स हुए नहीं है, हम लोग ट्वेंटी थाउजेंड देंगे। uh, अगर उनको एस ए डी एल की वैल्यू नहीं होती तो वो लोग बोलते कि ब्रो चांस ही नहीं है। उनका रिटर्न रिप्लाई ये आया था कि हम लोग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में आने के लिए रेडी है, right? So they were ready to come here ten earning ten thousand rupees less than what another org, again not Godlike, was offering them. So I feel like I don't need to talk about the value and what people understand about S A D L, क्योंकि प्लेयर्स देमसेल्व्स न्यू कि दस हज़ार सैलरी में कम कमाएंगे चलेगा, बट uh, बाकी से हम लोग क्या कमाने वाले हैं ये उनको पता था। आई थिंक नेक्स्ट डे पे they had a conversation with Godlike. When they told me they are having a conversation with Godlike, I said okay all the best, आप लोग कोई टेंशन नहीं है। उसमें भी वो लोग ने बोला कि अभी तक हम लोग ने साइन नहीं किया है, बट गॉडल का यही ऑफर है। I said no problem bro, go ahead with it. Again क्योंकि कल मैंने मेंशन किया कि we don't get into a bidding war. I am sure अगर गॉडल भी होता मेरी जगह पे तो गॉडल भी बिडिंग वॉर में नहीं होता, क्योंकि गॉडल को भी अपनी वैल्यू पता है, राइट? गॉडल अगर पचास हज़ार किसी को ऑफर करता है और कोई दूसरा और उनको बोलता है कि हम साठ देंगे, गॉडल बोलेगा भाई चले जाओ, हम लोग पचास ही देंगे, क्योंकि वो हमारा वैल्यू हमको मालूम है, राइट? तो I think it is it is the same way. तो जब मेरे को उन्होंने बोला कि गॉडल से बात चलिए, मैंने बोला कोई टेंशन नहीं है bro, best of luck and hopefully आप लोग अच्छा खेलो, राइट? पे कोई कवर अप की बात नहीं है, मेरे पास चैट मैसेजेस है जो मैं आपको दिखा सकता हूँ, uh, ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत जेन्युइन है, ठीक है। uh, जो कल भी मैंने बोला, it did not, I did not, I did not mean to offend anyone. I am just talking good things about my org, does not mean I am talking bad things about somebody else. It is as simple as that. It is very simple I think.